अब देखो, अब जो हमारे पास नेक्स्ट मेथड है उसका क्या नाम है, join. अच्छा, join क्या करता है, पहले मैं इसकी वर्किंग आपको समझाता हूँ, मतलब प्रैक्टिकल समझाता हूँ, फिर आते हैं इसकी डेफिनेशन के ऊपर, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे आ जाओ, देखो ये वाला जो मेथड था इसको मैं यहाँ पे कमेंट करता हूँ, और अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ, इसका नाम मैं रखता हूँ ए, ठीक है। और अब यहाँ पे देखो ARR, ये जो मेरा array है, इसके साथ मैं मेथड यूज करता हूँ join, और इसके अंदर join के अंदर आपको ना कोई कैरेक्टर पास करना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे कैरेक्टर पास कर देता हूँ डैश। अब देखो join क्या करेगा, गौर से समझना कि join का क्या काम है। देखो join क्या करेगा, हमारे इस array के सारे एलिमेंट्स को उठाएगा, सारे एलिमेंट्स को उठाएगा, उनके बीच में क्या लगा देगा, डैशेस लगा देगा। और डैश मतलब ये जो मैंने साइन दिया है ना हाइफन, मतलब जितने भी array के एलिमेंट्स हैं उन सब के बीच में ये हाइफन की सिंबल लगाएगा, और फिर जो भी स्ट्रिंग बनेगी वो कहां पे जाके स्टोर कर देगा, ए के वेरिएबल में स्टोर कर देगा, ठीक है। देखो दोबारा रिपीट कर रहा हूं, मैं क्या कह रहा हूं कि भाई join क्या करेगा, इस array के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सब के बीच में क्या लगा देगा, ये डैश लगा देगा, मतलब हाइफन लगा देगा, और फिर डैश लगाने के बाद वो पूरी की पूरी स्ट्रिंग इस ए वेरिएबल के अंदर पास कर देगा। तो अगर मैं यहाँ पे आऊं, इस ए वेरिएबल का रिजल्ट आपको दिखाऊं, ठीक है, console.log, और यहाँ पे आके मैं इसके अंदर पास कर देता हूँ ए का वेरिएबल। तो अब आप रिजल्ट देखना। नीचे आते हैं टर्मिनल में, TSC के साथ सबसे पहले इसको कंपाइल करते हैं। कंपाइल हो गया, अब नोड कमांड के साथ इसको एग्जीक्यूट करते हैं, एंटर करते हैं। यहाँ पे देखो, मतलब जितने भी array के एलिमेंट्स थे उन सबके बीच में उसने क्या लगा दिया, हाइफन लगा दिया, और फिर उसको रिटर्न किया था ए में, और यहाँ पे मैंने ए का रिजल्ट आपको डिस्प्ले करवाया था, तभी यहाँ पे इस तरह से रिजल्ट आ रहा है। और देखो जरूरी नहीं है कि join के अंदर आप यहाँ पे हाइफन डालो, आप कोई भी कैरेक्टर डाल सकते हो। मतलब अगर मैं यहाँ पे देखो फॉरवर्ड स्लैश डालता हूँ और अब अपनी फाइल को सेव करता हूँ, और यहाँ पे आके दोबारा इसको कंपाइल करते हैं और फिर नोड कमांड के साथ इसको एग्जीक्यूट करते हैं, एंटर करते हैं, तो ये देखो अब उसने सबके बीच में क्या लगा दिया, फॉरवर्ड स्लैश लगा दिया। लेकिन भाई अगर आपको कोई भी सिंबल नहीं चाहिए join करने के लिए तो आप इसके अंदर स्पेस भी दे सकते हो, क्योंकि स्पेस भी एक कैरेक्टर है। तो अब वो क्या करेगा, array के सारे एलिमेंट्स को स्पेस के साथ join करेगा। तो देखो यहाँ पे आके मैं दोबारा इस फाइल को कंपाइल करता हूँ TSC के साथ, एंटर करते हैं, ठीक है। अब नोड कमांड के साथ इसका रिजल्ट देखते हैं, एंटर करते हैं, तो यहाँ पे देखो अब कोई भी सिंबल नहीं है, बल्कि क्या आ रहा है आपके पास, स्पेस आ रहा है। तो आप एक तरह से join मेथड को इस तरह से भी समझ सकते हो कि join मेथड array को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करने के लिए यूज होता है, और जब आप स्ट्रिंग में कन्वर्ट करते हो तो हर array के एलिमेंट के बीच में कौन सा कैरेक्टर आना चाहिए वो भी आप डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। तो ये काम है आपके पास join मेथड का। फिर आगे चलते हैं। अब यहाँ पे देखो join की डेफिनेशन मैंने नहीं बताई थी। अब देखो डेफिनेशन में क्या कह रहा है, join method join all the elements of an array into a string। मतलब join मेथड क्या करता है, आपके सारे एलिमेंट्स को किसी एक कैरेक्टर के साथ join करेगा और फिर उस array के एलिमेंट्स को स्ट्रिंग के अंदर कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। तो ये हो गई इसकी डेफिनेशन। फिर आगे चलते हैं।
अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे बात कर रहा है tostring. tostring भी कुछ उसी तरह का काम करता है जो अभी join ने किया था, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है। यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, to string method returns a string representing the source code of the specified array and its elements। मतलब देखो यहाँ पे भी वही पॉइंट बता रहा है कि array के जितने भी एलिमेंट्स हैं उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके रिटर्न करता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सही है, ये वाले जो दो पॉइंट्स हैं इसको मैं यहाँ से कमेंट आउट कर देता हूँ, ठीक है। और अब देखो यही वाला जो मेरा array है, मैं कहता हूं कि भाई ये जो array है इसको मुझे tostring में कन्वर्ट करना है, और tostring में कन्वर्ट करने के बाद और फिर मैं यहाँ पे कह रहा हूँ मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ, मैं इसका नाम रख देता हूँ str। str short form है स्ट्रिंग की। तो मैं क्या कह रहा हूँ, इस array के जितने भी एलिमेंट्स हैं वो स्ट्रिंग में कन्वर्ट होके इस वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाएंगे। और अब इसी वेरिएबल को मैं console.log करवाता हूँ, ठीक है। इसके अंदर मैं पास कर देता हूँ str, सही है। इसको सेव करते हैं, इसका रिजल्ट आपको दिखाता हूँ। नीचे आ जाओ टर्मिनल में, tsc के साथ सबसे पहले इसको कंपाइल करते हैं। कंपाइल हो गया। अब नोट कमांड के साथ इसको मैं एग्जीक्यूट करता हूँ, एंटर करते हैं। अब यहाँ पे देखो इसने भी उसी तरह से हमारे array को स्ट्रिंग में कन्वर्ट किया, लेकिन यहाँ पे देखो tostring क्या करता है, array के हर एलिमेंट के बीच में बाय डिफॉल्ट कॉमा लगा देता है, सही है। लेकिन join के थ्रू, join मेथड के थ्रू हम कोई भी कैरेक्टर लगा सकते थे। यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे tostring बाय डिफॉल्ट आपको कॉमा ही लगा के देगा, लेकिन अगर आप कोई डिफरेंट सिंबल चाह रहे हो या स्पेस चाह रहे हो तब आपको join यूज करना पड़ेगा, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, ठीक है। tostring के बाद अब देखो नेक्स्ट मेथड है हमारे पास reverse. अब देखो reverse नाम से ही जाहिर है क्या करेगा, यहाँ पे देखो reverse method reverses the elements of an array। मतलब reverse मेथड क्या करता है, आपके array के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सबको reverse कर देगा। मतलब यहाँ पे देखो the first array element becomes the last and the last element becomes the first। मतलब देखो यहाँ पे क्या होगा कि जब हम ये मेथड अप्लाई करेंगे तो जो हमारा पहला एलिमेंट है वो लास्ट हो जाएगा और जो लास्ट एलिमेंट है, लास्ट वैल्यू है, वो पहली वैल्यू बन जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे सबसे पहले तो ये जो वैल्यू है ना, मैं वैल्यू चेंज करता हूँ, मैं यहाँ पे कह देता हूँ फॉर एग्जाम्पल बिलाल। तो यहाँ पे देखो अब जो पहली वैल्यू है वो क्या है, आदिल, लेकिन लास्ट वैल्यू क्या है आपके पास, बिलाल। तो देखो ये दो लाइन मैं कमेंट आउट करता हूँ यहाँ से, और वो जो फॉर इन लूप मैंने बनाया था ना, वो फॉर इन लूप में यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ नीचे से, इसको कॉपी करते हैं ऊपर लेके आते हैं, ठीक है। और यहाँ आके मैं इसको पेस्ट करता हूँ और इसको हम अनकमेंट कर लेते हैं कंट्रोल फॉरवर्ड स्लैश। और यहाँ पे देखो मैं पास करता हूँ ARR और नीचे आके भी console.log के अंदर ARR। तो देखो अभी मैंने वो जो मेथड था reverse वो मैंने अभी अप्लाई नहीं किया। तो अगर यहाँ पे आके आपको रिजल्ट दिखाऊं मैं, ठीक है, इसको TSC के साथ कंपाइल करते हैं और फिर देखो नोट कमांड के साथ इसको एग्जीक्यूट करते हैं, एंटर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अभी कैसे रिजल्ट आ रहा है, पहला क्या है आदिल, फिर अमित, फिर मुकेश, मतलब सीक्वेंस में आ रहा है। लेकिन अगर मैं इसको reverse अप्लाई कर दूं, यहाँ पे देखो मैं कहता हूँ array डॉट reverse, ठीक है, सही। अब दोबारा यहाँ पे आके इसको सबसे पहले कंपाइल करते हैं, TSC के साथ एंटर करते हैं, कंपाइल हो गया। अब इसको नोड कमांड के साथ एग्जीक्यूट करते हैं। आदिल पहला एलिमेंट था ना, तो देखो आदिल अब आपके पास लास्ट एलिमेंट हो गया है।
और बिलाल लास्ट एलिमेंट था वो आपके पास फर्स्ट एलिमेंट हो चुका है। तो ये काम है किसका, आपके reverse मेथड का, ठीक है। फिर आगे चलते हैं। अब देखो नेक्स्ट मेथड है हमारे पास जिसका नाम है shift. अब देखो shift क्या करता है, यहाँ पे देखो shift removes the first element from an array and returns that element. भाई देखो हमने pop मेथड पढ़ा था, pop मेथड क्या करता है, वो लास्ट एलिमेंट आपको रिमूव करता है और फिर रिटर्न करता है। मतलब pop method last element remove करके आपको रिटर्न करता है। लेकिन यहाँ पे देखो shift मेथड क्या करता है, shift मेथड आपके array का फर्स्ट एलिमेंट रिमूव करता है और अगर आप चाहो तो उस फर्स्ट एलिमेंट को किसी दूसरे वेरिएबल के अंदर रिटर्न भी करवा सकते हो। किस तरह से, यहाँ पे देखो ये वाला जो कोड है यहाँ से लेके यहाँ तक मैं कमेंट आउट करता हूँ, ठीक है। और उसके बाद अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं कहता हूँ array और यहाँ पे आके मैं इसको कहता हूँ shift, ठीक है। shift किया यहाँ पे और अब यहाँ पे देखो shift क्या करेगा, पहला एलिमेंट कौन सा है, आदिल, उसको रिमूव कर देगा। तो अगर यहाँ पे आके आप देखो ये जो हमारे पास फॉर इन लूप है, ठीक है, इसको मैं कॉपी करके ऊपर पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे आके मैं इसको अनकमेंट करता हूँ, ठीक है। और अब मैं आपको इसका रिजल्ट दिखाता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले इस फाइल को मैं यहाँ से आके कंपाइल करता हूँ, एंटर करते हैं, ठीक है, कंपाइल हो गया। अब इसको नोड कमांड के साथ एग्जीक्यूट करते हैं। तो यहाँ पे देखो पहला एलिमेंट क्या था, आदिल, और यहाँ पे देखो आदिल अब हमारे पास क्या हो चुका है, रिमूव हो चुका है, ठीक है। और ये जो मैंने आदिल रिमूव किया है, अगर मैं इसको किसी दूसरे वेरिएबल में गेट करूं, मैं एक वेरिएबल बनाता हूं ए, और मैं कहता हूं कि ये जो हमारे पास जो भी मैंने array के अंदर से पहला एलिमेंट shift किया है वो कहाँ पे जाके रिटर्न हो जाए, ए के वेरिएबल के अंदर रिटर्न हो जाए, ठीक है। और अब मैं यहाँ पे ये फॉर इन लूप इसको कमेंट आउट करता हूँ और यहाँ पे आके अब मैं console.log करके अपना ये ए वाला वेरिएबल अगर मैं आपको डिस्प्ले करवाऊं। और अब देखो एक चेंजिंग करता हूँ मैं यहाँ पे आदिल हटा के फॉर एग्जाम्पल कह देता हूँ अहमद, ठीक है, अहमद यहाँ पे कह देता हूँ। तो देखो अब ये वाला मेथड अहमद रिटर्न करेगा किसको, ए वेरिएबल को रिमूव करने के बाद, ठीक है, सही। तो आप देखो इस फाइल को मैं टर्मिनल पे दोबारा से कंपाइल करता हूँ, एंटर करते हैं, ठीक है, कंपाइल हो गई। अब नोट कमांड के साथ इसका रिजल्ट देखते हैं, एंटर करते हैं। तो यहाँ पे देखो पहला एलिमेंट क्या था array में, अहमद, तो देखो अहमद यहाँ पे हमें रिट्रीव हो रहा है, ठीक है। तो एक आपके पास ये मेथड है। फिर आगे चलते हैं। अब देखो अब हमारे पास नेक्स्ट मेथड है जिसका नाम है unshift. unshift का यहाँ पे पॉइंट देखो, unshift method adds one or more elements to the beginning of an array and returns the new length of the array. मतलब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, unshift मेथड हम तब यूज करते हैं जब हमें अपने array के बिगिनिंग में, array के स्टार्टिंग में जब हमें एक या एक से ज्यादा वैल्यूज ऐड करनी है तब हम यूज करते हैं unshift का मेथड। और जब आप unshift के मेथड को यूज करके एक या एक से ज्यादा एलिमेंट्स अपने array के शुरू में ऐड कर देते हो तो उसकी जो न्यू लेंथ है वो आप रिटर्न भी करवा सकते हो। किस तरह से, यहाँ पे देखो, ठीक है, देखो ये जो दो लाइंस है मैं यहाँ से इनको कमेंट आउट करता हूँ, ठीक है। और अब यहाँ पे देखो मैं कह रहा हूँ array के साथ मेथड मैं यूज कर रहा हूँ unshift, और अब मैं कहता हूँ मैं इसके अंदर पहला एलिमेंट ऐड करवाता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे कहता हूँ फॉर एग्जाम्पल फराज, ठीक है। तो देखो ये क्या करेगा, फराज को हमारे array के स्टार्टिंग में ऐड कर देगा। स्टार्टिंग में देखो अहमद है, अहमद अब आगे चला जाएगा, अहमद से पहले हमारे पास कौन सा एलिमेंट ऐड हो जाएगा, फराज, ठीक है। और फिर फराज को ऐड करने के बाद अगर मैं इसका रिजल्ट लूप थ्रू करवाऊं, ठीक है, लूप के थ्रू यहाँ पे एग्जीक्यूट करवाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आके मैं इसको अनकमेंट करता हूँ, ठीक है। और आप इस कोड को सेव करते हैं और यहाँ पे आके टर्मिनल में मैं इसको कंपाइल करता हूँ। सबसे पहले एंटर करते हैं, ठीक है। देखो कंपाइल हो गया। अब नोट कमांड के साथ मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ। तो यहाँ पे देखो टॉप पे देखो सबसे पहले आपको क्या रिजल्ट मिल रहा है, फराज, फराज के बाद अहमद, अमित, मुकेश, अली और बिलाल। और फिर मैंने क्या बताया था कि आप सिंगल वैल्यू नहीं मल्टीपल वैल्यूज भी स्टोर कर सकते हो, लेकिन जो भी मल्टीपल वैल्यूज आप इस array के अंदर ऐड करोगे वो शुरू में ऐड होंगी, बिल्कुल स्टार्टिंग में, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं एक दूसरा नाम अपना भी डाल देता हूँ, आदिल। तो ये फराज और आदिल, फराज और आदिल यहाँ से उठ के कहाँ पे ऐड हो जाएंगे, इस array के स्टार्टिंग में ऐड हो जाएंगे। तो अब दोबारा मैं यहाँ पे आता हूँ, इसी फाइल को मैं कंपाइल करता हूँ tsc की मदद से, एंटर करते हैं, ठीक है। कंपाइल हो गई। अब नोड कमांड के साथ इसको मैं एग्जीक्यूट करता हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो स्क्रॉल करके थोड़ा सा इसको ऊपर लेके जाता हूँ, तो ये देखो सबसे पहले क्या है, फराज है, फिर आदिल है, फिर अहमद है, अमित, मुकेश, अली और बिलाल। और फिर मैंने क्या बताया था कि unshift का मेथड आप यूज करके उसकी जो न्यू array लेंथ है वो भी आप गेट कर सकते हो। किस तरह से, यहाँ पे देखो मैं ये वाली लाइन कमेंट आउट करता हूँ और मैं यहाँ पे आता हूँ। अब मैं वेरिएबल बनाता हूँ इसके शुरू में, वेरिएबल का नाम मैं यहाँ पे रखता हूँ ए। और देखो मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ कि जब मैंने ये दो एलिमेंट्स ऐड करवाए अपने इस array के अंदर, ठीक है, तो देखो मेरे array के अंदर फर्स्ट टाइम कितनी वैल्यूज है, 5, लेकिन जब मैंने यहाँ पे दो एलिमेंट्स और ऐड करवा दिए अपने इस array में तो मेरी लेंथ क्या हो गई, 7, और वो 7 कहाँ पे जाके स्टोर हो जाएगा, ए के वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा। तो अब मैं ए का वेरिएबल यहाँ पे आके console.log करवाता हूँ, console.log, ठीक है, और इसके अंदर मैं पास करता हूँ ए का वेरिएबल, और ये जो फॉर इन लूप है नीचे इसको मैं यहाँ से कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। और अब इसी फाइल को मैं यहाँ पे आके सेव करता हूँ और इसको कंपाइल करते हैं। टर्मिनल में आते हैं, tsc के साथ कंपाइल हो गया। और अब नोड कमांड के साथ इसको मैं एग्जीक्यूट करता हूँ। तो यहाँ पे देखो हमें क्या लेंथ दिखा रहा है, 7। तो अब ये वाली जो डेफिनेशन है ये आपको क्लियर हो चुकी होगी, ठीक है। फिर आगे चलते हैं। अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे जो नेक्स्ट मेथड है उसका नाम है slice. देखो slice क्या करेगा, देखो क्या कह रहा है, slice extracts a section of an array and returns a new array, ठीक है। मतलब सपोज करो कि मेरे पास एक array है ना, उसके अंदर अगर मुझे कोई सेक्शन एक्सट्रैक्ट करना है, मतलब भाई देखो मैं कह रहा हूं कि मेरे पास 5 एलिमेंट्स का एक array है और मैं कह रहा हूं उस array के अंदर से मुझे 3 एलिमेंट्स को एक्सट्रैक्ट करके एक न्यू array बनाना है। मतलब 5 एलिमेंट्स में से 3 एलिमेंट्स का मुझे एक नया, एक सेपरेट array बनाना है, तो उसके लिए मैं यूज करूंगा slice. तो slice किस तरह से यूज करते हैं, देखो यहाँ पे आओ, देखो ये वाली जो दो लाइंस हैं unshift वाली और कंसोल वाली, ये मैं कमेंट आउट करता हूँ। और अब देखो मैं यहाँ पे एक array बनाता हूँ और मैं कहता हूँ इसका नाम है array 2, और इसके अंदर यहाँ पे देखो मैं कहता हूँ इस array को मुझे slice करना है, इस array को मुझे slice करना है, और मैं कहता हूँ कि भाई 0 से लेके 2 तक, ठीक है। देखो पहले मैंने कौन सा इंडेक्स नंबर पास किया, 0, 0 पे कौन है, अहमद, और फिर मैं कह रहा हूँ 2, 2 पे कौन है, मुकेश। तो मतलब अहमद से लेके मुकेश तक के मुझे यहाँ पे जो भी एलिमेंट्स हैं वो मुझे एक्सट्रैक्ट करेगा और फिर array 2 के अंदर स्टोर कर देगा, ठीक है। तो अगर मैं फॉर इन लूप यहाँ पे यूज करूं, फॉर इन लूप को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे आके नीचे मैं इसको पेस्ट करता हूँ और इसको अनकमेंट कर लेते हैं, और यहाँ पे आके मैं array 2 यहाँ पे पास करता हूँ और console.log के अंदर भी array 2 पास कर देता हूँ यहाँ पे। और अब इस फाइल को मैं कंपाइल करता हूँ और इसका रिजल्ट आपको दिखाता हूँ। नीचे आ जाओ, देखो TSC के साथ इसको मैं यहाँ से कंपाइल करता हूँ और अब नोड कमांड के साथ इसको मैं एग्जीक्यूट करता हूँ। तो यहाँ पे देखो भाई, देखो यहाँ पे शुरू के 2 एलिमेंट्स रिट्रीव हुए हैं मुझे, मतलब slice ने सिर्फ अहमद और अमित को निकाल के array 2 के अंदर स्टोर किया है। हालांकि आप नोटिस करो slice के अंदर मैंने 0 इंडेक्स टाइप किया था स्टार्टिंग वैल्यू, और एंडिंग वैल्यू मैंने क्या टाइप की थी, 2। मतलब यहाँ पे मुकेश भी हमें मिलना चाहिए था, लेकिन मुकेश क्यों नहीं मिला उसकी वजह यहाँ पे जरा गौर से समझना। भाई देखो ये जो 2 है ना, जो आपने लास्ट वैल्यू दी है, ये बेसिकली ऑफसेट कहलाता है, और याद रखना कि ऑफसेट की वैल्यू रिट्रीव नहीं होती, ठीक है। मतलब अगर आपको मुकेश भी चाहिए ना तो आपको यहाँ पे 3 देना पड़ेगा, क्योंकि जो भी 3 वैल्यू होती है ना वो उसको स्किप कर देगा, मतलब 3 इंडेक्स को वो क्या कर देगा, स्किप कर देगा, और उससे पहले के जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको slice करके एक्सट्रैक्ट करके आपके array में भेज देगा। तो अब अगर मैं यहाँ पे आऊं, दोबारा से इसको कंपाइल करता हूँ, एंटर करते हैं, ठीक है, कंपाइल हो गया। अब नोट कमांड के साथ इसको एग्जीक्यूट करता हूँ तो यहाँ पे देखो अब मुकेश भी हमें यहाँ पे रिट्रीव हो रहा है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट है किसका, slice का, ठीक है। फिर आगे चलते हैं नेक्स्ट मेथड की तरफ। अब देखो slice के बाद नेक्स्ट मेथड है देखो जिसका क्या नाम है, sort. अब देखो sort नाम से ही जाहिर है कि ये किस लिए यूज करते हैं हम, सॉर्टिंग के लिए। तो यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, sort method sorts the elements of an array, मतलब सॉर्टिंग करेगा, तरतीब देगा, लेकिन किस फॉर्म में तरतीब देगा, असेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है, मतलब स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट, मतलब A to Z, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं, ठीक है। अब ये वाला जो जितना भी कोड है इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ यहाँ से, ठीक है, ये सारा कोड कमेंट आउट करता हूँ और यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे देखो ये जो मेरा array है ना, इसको जरा मैं बेतरतीब करता हूँ, मतलब मैं यहाँ पे देखो मैं शुरू में यहाँ पे वैल्यू डाल देता हूँ जैन, ठीक है, यहाँ पे मैं वैल्यू डाल देता हूँ फॉर एग्जांपल बिलाल, ठीक है, और लास्ट में मैं यहाँ पे वैल्यू बिलाल हटा के मैं यहाँ पे कहता हूँ सिया, ठीक है। तो अभी आप देखो ये जो हमारे पास एलिमेंट्स हैं ये असेंडिंग ऑर्डर में sort नहीं है, मतलब A to Z sort नहीं है। तो देखो अगर मैं यहाँ पे आऊँ, ये फॉर इन लूप पे यहाँ से उठाता हूँ, ठीक है, इसको मैं यहाँ नीचे आके पेस्ट करता हूँ और इसको हम अनकमेंट करते हैं, ठीक है। अब मेरे पास ये जो array का नाम है वो है ARR, तो ARR यहाँ पे मैं दे देता हूँ। तो अभी देखो, अभी अगर मैं इसका रिजल्ट आपको दिखाऊं, टर्मिनल पे आते हैं, कंपाइल करते हैं इस फाइल को, कंपाइल हो गई। अब नोट कमांड के साथ इसको मैं एग्जीक्यूट करता हूँ, एंटर करते हैं। तो यहाँ पे अभी देखो, अभी जो रिजल्ट आ रहा है वो सॉर्टेड नहीं है, मतलब असेंडिंग ऑर्डर में नहीं है। तो इसको असेंडिंग ऑर्डर में करने के लिए यहाँ देखो, लूप से पहले यहाँ पे मैं कहता हूँ ARR dot और इसके साथ मेथड अप्लाई कर देता हूँ sort. तो sort अप्लाई कर दिया। अब आप इसका रिजल्ट देखना, ठीक है। देखो दोबारा इस फाइल को कंपाइल करते हैं, एंटर करते हैं, ठीक है। और अब नोट कमांड के साथ इसको एग्जीक्यूट करता हूँ। अब यहाँ पे देखो, अब देखो बिल्कुल सही तरह असेंडिंग ऑर्डर में sort हो गया है। अली, बिलाल, सिया, मुकेश और जैन, मतलब A to Z बिल्कुल प्रॉपरली sort हो चुका है, ठीक है। फिर आगे चलते हैं और अब देखो, अब हमारे पास लास्ट मेथड है जिसका नाम है splice. क्या नाम है? splice. तो जो पिछला मेथड हमने देखा था ना वो slice था, ठीक है, ये splice है, सही। तो यहाँ पे देखो splice की डेफिनेशन देखो, यहाँ पे क्या कह रहा है, splice method changes the content of an array. मतलब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, splice मेथड हम क्यों यूज करते हैं, array के कंटेंट को चेंज करने के लिए, अपडेट करने के लिए हम splice का मेथड यूज करते हैं। और फिर देखो क्या कह रहा है, adding new elements while removing old elements. भाई देखो अपडेट का क्या कॉन्सेप्ट है कि एक एलिमेंट मैं ऐड करूंगा और जहां पे मैं एक एलिमेंट ऐड कर रहा हूं वहां पे वो एलिमेंट रिमूव हो जाएगा। मतलब जैसे ही मैं एक एलिमेंट ऐड करूंगा किसी एक पोजीशन पे, तो उस पोजीशन पे जो पुराना एलिमेंट है वो क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। तो splice के थ्रू हम यही काम करते हैं कि अपडेशन परफॉर्म करते हैं, रिप्लेसमेंट करते हैं, मतलब नए एलिमेंट्स को ऐड करते हैं और पुरानों को रिमूव करते हैं। तो यहाँ पे देखो मैं आता हूँ यहाँ पे और देखो ये जो कोड है इसको मैं यहाँ से कमेंट करता हूँ, ठीक है। और अब यहाँ पे देखो मैं क्या कह रहा हूँ, देखो मैं कह रहा हूँ कि ये जो array है, ठीक है, इसको मुझे splice करना है। तो देखो इसके पहले आर्ग्यूमेंट में आपने प्रोवाइड करना है उसका इंडेक्स नंबर, मतलब स्टार्टिंग इंडेक्स नंबर के कहां से आप रिमूव करना स्टार्ट करोगे। तो देखो मैंने यहाँ पे क्या पास कर दिया, 0, मतलब मैं कह रहा हूं कि मुझे 0 से रिमूव करना स्टार्ट करना है। उसके बाद कॉमा, और उसके बाद मैं कहता हूं how many elements. How many elements का मतलब कि भाई मुझे कितने एलिमेंट्स को रिमूव करना है। मैं कहता हूं 1 से मुझे रिमूव करना है, 1 एलिमेंट मुझे रिमूव करना है, ठीक है। इसका मतलब देखो मैं कह रहा हूं कि भाई आपने रिमूव करना कहां से स्टार्ट करना है, 0 से। 0 पे कौन है, जैन। और मैं कह रहा हूं कि कितने एलिमेंट रिमूव करने हैं, 1, मतलब जैन यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। और फिर मैं कह रहा हूं कि जैन की जगह आपने क्या करना है, जैन की जगह आपने आदिल का नेम ऐड करना है, रिप्लेस करना है, ठीक है। तो ये इसका कॉन्सेप्ट। तो अब अगर मैं फॉर इन लूप चलाऊं, ठीक है, ये फॉर इन लूप मैंने नीचे से कॉपी किया, इसको यहाँ पे आके मैं पेस्ट करता हूँ, अनकमेंट करता हूँ। तो अब देखो, अब जब फॉर इन लूप चलेगा तो जैन की जगह मुझे क्या प्रिंट हो जाएगा, आदिल प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो नीचे आते हैं अपने टर्मिनल में, इसी फाइल को मैं tsc command के साथ एग्जीक्यूट करता हूँ। कंपाइल हो गया। अब नोट कमांड के साथ इसको एग्जीक्यूट करते हैं, एंटर करते हैं। तो यहाँ पे देखो जैन की जगह पे यहाँ पे क्या आ चुका है, आदिल आ चुका है।
क्योंकि मैंने क्या बताया था, 0 से आपने रिमूव करना स्टार्ट करना है और कितने एलिमेंट्स रिमूव करने, एक ही एलिमेंट रिमूव करना है, मतलब सिर्फ जैन ही रिमूव करना है। और रिमूव करने के बाद जैन की जगह पे कौन सा डेटा ऐड करना है, आदिल। तो तभी देखो आदिल, बिलाल, मुकेश, अली और सिया। ठीक है, एक तो ये वाली एग्जाम्पल हो गई। अच्छा, अगर मैं यहाँ पे ये आदिल नहीं डालता, ठीक है, मतलब यहाँ पे देखो, यहाँ पे जस्ट मैं क्या कह रहा हूँ, 0 से स्टार्ट करना है और एक एलिमेंट रिमूव करना है, तो मतलब यहाँ पे सिर्फ रिमूव होने का काम होगा, मतलब यहाँ पे सिर्फ जैन रिमूव होगा लेकिन कोई ऐड नहीं होगा। मतलब मैं जब फॉरेन लूप प्रिंट करवाऊंगा तो मुझे ये 4 एलिमेंट्स रिट्रीव होंगे। किस तरह से, यहाँ देखो इसको कंपाइल करते हैं, tsc के साथ एंटर करते हैं, कंपाइल हो गई। अब नोड कमांड के साथ इसको मैं एग्जीक्यूट करता हूँ, तो ये देखो अब इस लाइन ने क्या किया, इस लाइन ने सिर्फ जैन को रिमूव किया है, कोई एलिमेंट ऐड नहीं किया। ठीक है, तो आप इस तरह से भी कर सकते हो। फिर एक और तरीका मैं आपको बताऊं, मैं यहाँ पे कमेंट करता हूं, मैं कह रहा हूं कि भाई 0 से तो आप स्टार्ट करोगे और एक एलिमेंट रिमूव करोगे, मतलब सिर्फ जैन को आप रिमूव करोगे, लेकिन फिर मैं यहाँ पे कहता हूं कि भाई मुझे अब इसके अंदर मल्टीपल वैल्यूज ऐड करनी है। मैं कहता हूं आप यहाँ पे बासित को ऐड करो और बासित के बाद आप यहाँ पे जफर को ऐड करो। मतलब देखो अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं रिमूव तो सिर्फ जैन कर रहा हूं, लेकिन जैन की जगह पे मैं 2 एलिमेंट्स ऐड कर रहा हूं अपने इस array के अंदर। तो अब अगर मैं यहाँ पे आऊं, इसी फाइल को मैं कंपाइल करता हूं tsc command के साथ, एंटर करते हैं। ठीक है, ये हमारे पास कंपाइल हो गई। अब नोड कमांड के साथ इसको मैं एग्जीक्यूट करता हूं, एंटर करते हैं। तो ये देखो अब इसने क्या किया, इसने 2 एलिमेंट्स हमारे पास ऐड किए हैं। ठीक है, स्क्रॉल करके दिखाता हूं, देखो बासित, जफर, फिर बिलाल, मुकेश, अली और सिया। और देखो रिमूव किसको किया, जैन को रिमूव किया। ठीक है, नजर आ रहा है। तो एक इसका ये पॉइंट है। अच्छा, फिर यहाँ पे देखो मैं ये लाइन कमेंट करता हूं और यहाँ पे देखो जहां पे मैंने 1 डाला था, यहाँ पे मैंने 1 डाला था ना, अगर मैं इसको भी 0 कर दूं तो अब पता है क्या होगा, क्योंकि मैंने क्या बताया था सेकंड आर्ग्यूमेंट का मतलब how many, मतलब कितने एलिमेंट्स रिमूव करने हैं। तो मैं क्या कह रहा हूं 0, मतलब अब पता है क्या होगा, अब यहाँ पे कोई भी एलिमेंट रिमूव नहीं होगा, लेकिन ये बासित और जफर ऐड हो जाएंगे। ठीक है, तो देखो अगर मैं यहाँ पे आके इसको रन करता हूँ, ठीक है, टर्मिनल में आते हैं, tsc के साथ इसको एंटर करते हैं। ठीक है, देखो ये कंपाइल हो गया। अब इसको नोड कमांड के साथ एग्जीक्यूट करते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे आप एक चीज नोटिस करो, मैं ऊपर लेके जाता हूँ, थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं इसको। बासित प्रिंट हो रहा है, बासित के बाद जफर है, जैन है, बिलाल, मुकेश, अली और सिया। मतलब अब यहाँ पे देखो अब जैन रिमूव नहीं हो रहा, मतलब जैन यहाँ पे अब रिमूव नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पे how many में क्या पास कर दिया था, 0, इसलिए कुछ भी रिमूव नहीं हो रहा। लेकिन अगर देखो मैं इस लाइन को भी कमेंट करता हूँ और देखो अब मैं कहता हूँ कि भाई 0 से स्टार्ट होगा रिमूव करना, 0 इंडेक्स से, और कितने एलिमेंट्स रिमूव करने हैं, 2। मतलब अब मैं कह रहा हूं कि यहाँ देखो जैन और बिलाल को आपने रिमूव करना है और जैन और बिलाल की जगह आपने बासित और जफर को ऐड करना है। मतलब यहाँ देखो ये जो इंडेक्स और how many वाले आर्ग्यूमेंट्स है ना हमारे हाथ में कि कौन सी पोजीशन पे कितने आइटम्स मुझे रिमूव करने हैं। ठीक है, तो अब मैं दोबारा से इसी लूप को यहाँ पे रन करता हूँ, स्क्रॉल करते हैं, नीचे आते हैं, tsc command के साथ मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ। ठीक है, कंपाइल हो गया। और अब यहाँ पे मैं नोड कमांड के साथ इस फाइल का रिजल्ट देखते हैं, एंटर करते हैं। तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो एलिमेंट शुरू के कौन से थे, जैन और बिलाल। जैन और बिलाल रिमूव हो गए, उसकी जगह पे देखो क्या नजर आ रहा है, बासित और जफर। बासित और जफर आपको यहाँ पे नजर आ रहा है, और उसके बाद देखो मुकेश, अली और सिया। ठीक है, तो मतलब ये है मेथड splice, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है typescript में भी और javascript में भी। तो ये था आज का हमारा इंपॉर्टेंट लेक्चर जिसका नाम है array methods या फंक्शंस। तो उम्मीद करता हूं आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।